अगर मैं आप सभी से पूछूं कि आपने अपनी ज़िंदगी में हैवानियत और बलात्कार की सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली कहानी कौन सी सुनी है, तो मुझे लगता है कि आप में से ज़्यादातर लोगों का जवाब निर्भया होगा। मगर मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आज जो कहानी मैं आप सभी को सुनाने जा रही हूँ, वो सुनने के बाद आप सभी रो पड़ेंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या वाकई में कोई इंसान ऐसा भी कर सकता है। मगर अफसोस कि ये सच है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिव्या और आप सभी का स्वागत है crime Adda के एकदम न्यू और फ्रेश एपिसोड में। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो जापान की एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसने जिंदा रहते हुए 40 दिनों तक नर्क से ज्यादा बदतर जिंदगी को जिया। कहानी जापान की 17 साल की एक लड़की की है जिसका नाम है Junko Furuta. दोस्तों, जुनको के साथ एक ऐसी हैवानियत की गई थी, जब इस केस की डिटेल को कोर्ट में पेश किया गया था तो उसे सुनने के बाद एक आदमी वहीं कोर्ट रूम में ही बेहोश हो गया था। कहानी शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप में से कोई कमजोर दिल वाला व्यक्ति इस कहानी को सुनने जा रहा है, खास करके बच्चे, क्योंकि हो सकता है कि ये कहानी आपको बेचैन कर दे। दोस्तों, आप सभी से हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट और करना चाहूंगी, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन प्रेस करने के बाद इस पूरी कहानी को ध्यान से सुनिएगा और उसके बाद इस पूरी कहानी के बारे में आपकी क्या राय है वो मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। और अगर आप एक जज होते तो इस हैवानियत की क्या सजा सुनाते। कहानी शुरू होती है जापान की राजधानी टोक्यो से। 23 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को जापान के पुलिस टोक्यो से कुछ किलोमीटर दूर से आयासे नाम की एक जगह से दो लड़कों को एक 19 साल की लड़की के साथ दुष्कर्म करने के लिए गिरफ्तार करती है। उनमें से एक का नाम फिरोशी मियानो और दूसरे का नाम ओगुरा था और ये दोनों आपस में दोस्त थे। इसके बाद पुलिस इनकी कुंडली को खंगालना शुरू करती है तो पता चलता है कि ये दोनों जापान के एक खतरनाक क्रिमिनल गैंग याकूजा में जूनियर मेंबर के तौर पर काम भी करते हैं और इनके ऊपर पहले से ही कई छोटे-मोटे crime के आरोप भी लग चुके थे। इसके बाद ये छानबीन ऐसे ही चलती रहती है और लगभग दो महीने से भी ज्यादा बीत गए। 29 मार्च उन्नीस सौ नवासी को जापान की पुलिस को इनके घर से एक महिला का अंडरवियर मिलता है। पुलिस अब इन दोनों को सख्ती से पूछताछ करने का फैसला करती है। इसके बाद पुलिस दोनों को अलग-अलग कमरों में बैठाकर पूछताछ शुरू करती है, मगर इन दोनों में से कोई भी अपना मुंह खोलने को तैयार नहीं होता है।
इसके बाद पुलिस को याद आता है कि आज से तकरीबन चार महीने पहले आयासे में ही एक महिला और उसकी सात साल के बच्चे का मर्डर भी हुआ था, तो कहीं उस मर्डर में इन दोनों का हाथ तो नहीं। इसलिए पुलिस अंधेरे में एक तीर चलाती है और हिरोशी मियानो से कहती है कि हमें पता है तुमने किसी का मर्डर भी किया है। पुलिस के इस बात को सुनते ही जैसे ही हिरोशी मियानो ने सुना वो घबरा गया और उसे लगा कि उसके दोस्त ने शायद सब कुछ बता दिया है, जो कि दूसरे कमरे में बैठा हुआ था। पुलिस की ये ट्रिक काम कर गई और थोड़ी नानुकुर करने के बाद आखिरकार मियानो टूट गया और बोला कि हाँ, उसने एक मर्डर किया है। पुलिस के लिए ये बहुत ही बड़ी कामयाबी थी, क्योंकि पुलिस पूछताछ तो एक बलात्कार के बारे में कर रही थी, मगर खुल गया एक मर्डर केस। इसके बाद पुलिस लाश के बारे में पूछती है तो मियानो वो जगह भी बता देता है जहां पर उसने लाश को फेंका था। फिर पुलिस उसी दिन अपनी टीम के साथ टोक्यो के उसी कोटो नामक जगह पर पहुंचती है जहां मियानो ने उस लाश को फेंका था और ये जगह समुद्र के किनारे बसी हुई थी। इसके बाद पुलिस छानबीन शुरू करती है। थोड़ी देर के बाद ही पुलिस को एक खाली जगह पर एक बड़ा सा ड्रम मिलता है जो कि सीमेंट और कंक्रीट से भरा हुआ था और उस ड्रम में से एक अजीब सी स्मेल भी आ रही थी। इसके बाद पुलिस एक क्रेन मंगवाती है और इस 305 किलोग्राम के ड्रम को उठाकर ले जाती है। फिर जब उस ड्रम में से कंक्रीट को तोड़कर हटाया गया तो उस ड्रम में से एक लड़की की लाश निकली। लाश जो थी वो बुरी तरीके से सड़ चुकी थी और उसका चेहरा पहचान पाना बिल्कुल नामुमकिन था। ऐसा लग रहा था जैसे इसे मरे हुए दो से तीन महीने भी बीत चुके हैं। इसके बाद पुलिस उसके फिंगरप्रिंट के जरिए उसकी पहचान ढूंढने की कोशिश करती है और जब लाश पहचान सामने आती है तो पुलिस के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि वो लाश उस औरत की नहीं थी जिसके बारे में पुलिस मियानो से पूछताछ कर रही थी, बल्कि वो लाश Junko Furuta की थी। मतलब पुलिस को अनजाने में ही एक ट्रिकी सवाल के जरिए Junko Furuta के बारे में पता चल गया था। अगर पुलिस अंधेरे में तीर नहीं चलाती तो शायद ये केस कभी दुनिया वालों के सामने आ ही नहीं पाता। खैर, इसके बाद पुलिस ने Junko Furuta की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और अब इस केस के बारे में हिरोशी मियानो और उसके दोस्त Jo Ogura से पूछताछ शुरू की और कहानी कुछ इस तरीके से थी। Junko Furuta एक 17 साल की बेहद खूबसूरत लड़की थी जिसका जन्म 18 जनवरी 1971 को जापान के ही एक मशहूर शहर मिसातो साइतामा में हुआ था। जुनको शुरू से ही पढ़ाई लिखाई में बहुत ही अच्छी थी, काफी होशियार भी थी और वहीं मिसातो में ही याशियो मिनामी हाई स्कूल में वो स्टूडेंट थी। Junko Furuta के अंदर शुरू से ही एक चीज थी कि वो पढ़ लिख कर कुछ अच्छा करना चाहती थी, इसलिए वो स्कूल में सिर्फ पढ़ाई लिखाई में ही ध्यान देती थी और पार्टी करने में या फिर नशा करने वाले बच्चों से बिल्कुल दूर रहती थी।
अपनी क्लास में वो बहुत ज़्यादा ब्राइट स्टूडेंट थी, जिसकी वजह से वो स्कूल में काफ़ी पॉपुलर भी थी। अक्टूबर 1988 में Junko Furuta स्कूल के बाद एक प्लास्टिक मोल्डिंग फैक्ट्री में पार्ट टाइम जॉब भी करने लगी थी। इसके अलावा एक इलेक्ट्रॉनिक की दुकान में जुनको ने एक फुल टाइम जॉब के लिए एप्लीकेशन भी लगाया था, जिसे वो अगले साल अप्रैल में शुरू करने जा रही थी अपने ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद। ठीक है, मगर जुनको की यही सब खूबियां उसकी दुश्मन बन गई। जिस स्कूल में जुनको पढ़ा करती थी उसी स्कूल में हिरोशी मियानो भी पढ़ता था और वो मन ही मन Junko Furuta को चाहने लगा था। एक दिन मियानो ने जुनको को डेट पर चलने के लिए प्रपोज किया, मगर जुनको पहले से जानती थी कि मियानो किस टाइप का लड़का है, इसलिए उसने मियानो के इस प्रपोजल को साफ मना कर दिया। जुनको के इस इनकार की वजह से मियानो बहुत गुस्सा हो जाता है, क्योंकि उसे ना सुनने की आदत नहीं थी। स्कूल के सभी लोग जानते थे कि मियानो जो है वो याकूजा गैंग का एक मेंबर है, इसलिए सभी उससे डरते भी थे और घबराते थे और कोई भी उसकी किसी भी बात से इनकार नहीं करता था। मगर जुनको के इस इनकार ने उसके अंदर एक गुस्सा भर दिया और ये बात उसके दिल पर बैठ गई, इसलिए उसने जुनको को सबक सिखाने की ठान ली थी, मगर उसे कोई मौका नहीं मिल पा रहा था। 25 नवंबर 1988 की एक शाम हिरोशी मियानो अपने एक दोस्त Nobuharu Minato के साथ मोपेड पर मसादो साइटामा में घूम रहा था और वहां पर उनका एक ही काम होता था कि अकेले में कोई मिले तो उसे डरा धमका कर उससे पैसे लूटना या फिर कोई लड़की अगर अकेले में मिले तो उसका फायदा उठाना। वो दोनों अपने इसी शिकार की तलाश में इधर उधर घूम रहे थे। रात तकरीबन आठ बजे के आसपास Junko Furuta अपना पार्ट टाइम जॉब करके साइकिल से वापस अपने घर जा रही थी और इत्तेफाक से मियानो अपने दोस्त के साथ मोपेड पर उसी इलाके में घूम रहा था जहां से Junko Furuta अक्सर गुजरा करती थी। मियानो की नजर Junko Furuta के ऊपर पड़ जाती है और जिस मौके की तलाश में वो कई समय से था वो उसे मिल जाता है। इसके बाद मियानो के कहने पर Nobuharu Minato भागकर जाता है और उसे साइकिल से धक्का देकर नीचे गिरा देता है और उसके बाद वो वहां से भाग जाता है। पीछे से मियानो उसकी मदद करने के बहाने उसके पास पहुंचता है और ऐसा दिखाता है कि जैसे उसे कुछ पता ही ना हो। फिर वो जुनको से कहता है कि रात बहुत हो चुकी है, हो सकता है कि वो लड़का दोबारा तुम्हारा पीछा करे, इसलिए चलो मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ देता हूँ। और क्योंकि Junko Furuta मियानो को जानती थी, वो उसके ऊपर भरोसा कर लेती है क्योंकि जुनको उसके स्कूल में पढ़ा करता था और वो उसके साथ चल देती है। थोड़ी दूर जाने के बाद मियानो ने खाली गोदाम देखा और उसे वहां लेकर पहुंच जाता है और वहां पहुंचने के बाद जुनको को अपनी असलियत बताता है और कहता है कि जिसने तुम्हें साइकिल से धक्का दिया था वो मेरा दोस्त था और हम दोनों याकूजा गैंग के मेंबर हैं। मैं जैसा कहता हूँ वैसा तुम करो और अगर तुमने शोर किया तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा।
मियानो की ये बात सुनकर जुनको बहुत डर जाती है और इसके बाद वो जुनको के साथ बलात्कार करता है। फिर वो जुनको को लेकर बाहर आता है और रात करीब नौ बजकर पचास मिनट के आसपास वो वहां से एक टैक्सी लेकर पास के ही एक होटल में जाता है। होटल पहुंचने के बाद वो एक बार फिर से जुनको के साथ बलात्कार करता है और जब उसका मन भर जाता है तो वो होटल के कमरे से ही Nobuharu Minato के घर पर फोन करता है, जहां उसके दो और दोस्त ओगुरा और Yasushi Watanabe दोनों पहले से ही मौजूद थे। और फिर जो उसने जुनको के साथ किया था वो उसे बड़े ही शान से उन लोगों को बताता है। मियानो की ये बात सुनने के बाद उसका एक दोस्त Jo Ogura उससे कहता है कि अभी उसे छोड़ना मत, हम थोड़ी ही देर में आते हैं। इन सब में 25 नवंबर की वो तारीख बीत जाती है और रात 12 बजे के बाद 26 नवंबर 1988 की तारीख आ जाती है। 26 नवंबर की सुबह करीब 3 बजे के आसपास मियानो जुनको को लेकर एक पार्क में पहुंचता है, जहां पर पहले से ही उसके तीन दोस्त Jo Ogura, Nobuharu Minato और यसुजी वरना भी पहले से ही इंतजार कर रहे थे। जब जुनको को वहां पर लेकर वो पहुंचता है तो उन लोगों ने जुनको की नोटबुक से उसके घर का एड्रेस निकाल लिया और फिर उसे डराने धमकाने लगते हैं और कहते हैं कि हमें पता है कि तुम्हारा घर कहाँ पर है और अगर तुमने हमारी बात नहीं मानी और भागने की कोशिश की तो हमारे गैंग के मेंबर तुम्हारी पूरी फैमिली को मार डालेंगे। ये बात सुनकर Junko Furuta उन चारों लड़कों के आगे बेबस हो जाती है। इसके बाद वो चारों उसे लेकर आयासे डिस्ट्रिक्ट के एक घर में पहुंचते हैं और वहां ले जाकर उन चारों ने जुनको के साथ गैंग रेप किया। वो घर दरअसल Nobuharu Minato का ही था, जहां वो अपने माँ-बाप के साथ रहता था, मगर उसके माँ-बाप काम की वजह से ज्यादातर घर से बाहर रहते थे, बस कभी-कभार अपने घर आया करते थे। इधर Junko Furuta के माँ-बाप बिल्कुल परेशान हो जाते हैं कि अभी तक वो घर वापस क्यों नहीं लौटी। उन्होंने उसे हर जगह ढूंढने की कोशिश भी की, मगर उसका कोई भी सुराग नहीं मिल पाया और उन्हीं सब में 26 नवंबर की वो तारीख भी बीत जाती है, मगर जुनको वापस नहीं आती है। 27 नवंबर 1988 को जुनको के माँ-बाप पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं और जुनको की मिसिंग रिपोर्ट लिखवाते हैं और फिर पुलिस भी जुनको को ढूंढना शुरू कर देती है। उधर मियानो और उसके दोस्तों को जैसे ही पता चलता है कि पुलिस वाले जुनको को ढूंढ रहे हैं तो उन्होंने जबरदस्ती डरा धमकाकर जुनको से उसके घर फोन करवाया और बुलवाया कि वो अपने दोस्तों के साथ बाहर आई हुई है और बिल्कुल ठीक है और सुरक्षित है, इसलिए वो पुलिस कंप्लेंट वापस ले लें। जुनको की ये बात सुनकर उनके माँ-बाप को भी तसल्ली हुई कि चलो हमारी बेटी ठीक है, इसलिए उन्होंने पुलिस कंप्लेंट वापस ले ली। अब मियानो और उसके दोस्तों को खुली छूट मिल चुकी थी और वो घर जिसमें उन्होंने जुनको को रखा हुआ था अब वो उनकी अय्याशी का अड्डा बन चुका था।
इस घर में अब मियानो के दोस्तों और याकूजा गैंग के सभी मेंबरों का आना जाना शुरू हो जाता है। जब तब जिसकी जो मर्जी होती उस तरीके से वो जुनको के साथ बलात्कार करते और जब मियानो के माँ बाप घर पर होते तो वो जुंको को मिनातो की गर्लफ्रेंड की तरह से पेश आने के लिए फोर्स करते। बेचारी डरी सहमी जुनको भी वही करती जो उससे करने के लिए कहा जाता। मगर कुछ वक्त के बाद ही मिनाटो के माँ बाप को ये पता चल जाता है कि यहाँ चल क्या रहा है। बावजूद इसके उन्होंने कुछ नहीं किया, क्योंकि उन्हें ये पता था कि मिनाटो याकूजा गैंग का एक मेंबर है और वहीं दूसरी तरफ उन्हें ये भी पता था कि उनका खुद का बेटा मिनाटो भी इस जुर्म में शामिल था। इसलिए उन्होंने पुलिस के पास जाने की बजाय चुप रहना ही ज्यादा बेहतर समझा और फिर धीरे धीरे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का ये नाटक भी खत्म हो गया। अब जैसे जैसे वक्त बीत रहा था वैसे वैसे Junko Furuta के ऊपर जुल्म ढाया जा रहा था। सात दिन बीत गए थे और शुरुआत के सात दिनों में ही जुनको के 700 में से ज्यादा बार बलात्कार भी हो चुका था। ना तो वो लोग उसे ढंग का खाना देते थे और न ही पीने के लिए भरपूर पानी देते थे। दिन भर उसे निर्वस्त्र रखा जाता और याकूजा गैंग के जितने भी मेंबर आते उसे उनके सामने ऐसे ही लाया जाता और फिर नचवाया जाता और फिर गैंग रेप किया जाता। उसे बुरी तरीके से पीटा जाता, जबरदस्ती बहुत सारी दारू पिलाई जाती और एक साथ तीन तीन चार चार सिगरेट एक ही टाइम पर उसे पिलाई जाती। दिसंबर की जमा देने वाली सर्दी में भी उसे बिना कपड़ों के बालकनी में सुलाया जाता। मगर इन सब अत्याचारों को करने के बाद भी उन्होंने Junko Furuta को नहीं छोड़ा। इसी बीच नवे दिन एक बार Junko Furuta किसी तरीके से फोन के पास पहुंच जाती है और पुलिस को कॉल लगा देती है। कॉल लग भी जाती है, मगर इससे पहले कि वो कुछ बोल पाती मियानो वहां पहुंच जाता है और कॉल को काट देता है। इसके बाद पुलिस का कॉल बैक भी आता है तो मियानो फोन उठाकर बोलता है कि वो कॉल उससे गलती से लग गया था और फिर फोन को रख देता है। जुनको के इस तरीके से फोन करने पर मियानो को बहुत गुस्सा आता है और फिर वो उसे बुरी तरीके से पीटता है। मगर इतना करने से भी जब उसका मन नहीं भरता है तो वो सिगरेट जलाने वाले लाइटर का जो तेल होता है वो उसे उसके पैरों पर डालता है और थोड़ा-थोड़ा करके उसके पैर को जलाना शुरू कर देता है ताकि वो वहीं रहे और वहां से भागने की कोशिश ना कर पाए। इसके बाद आता है सोलहवां दिन। सोलहवें दिन मिनातो के घर पर दो लड़के आते हैं और वो भी बारी-बारी से जुनको के साथ रेप करते हैं, मगर उनमें से एक लड़का वहां से जाने के बाद ये बात अपने भाई को बता देता है और उसका भाई ये बात अपने माँ-बाप को बता देता है। जब उसके माँ-बाप इस बात को सुनते हैं तो वो इसकी कंप्लेंट पुलिस में कर देते हैं। उनकी इस कंप्लेंट पर दो पुलिस वाले मिनातो के घर के दरवाजे तक पहुंच जाते हैं, पर इत्तेफाक से उस दिन मिनाटो के माँ-बाप वहीं पर मौजूद थे और जब पुलिस इस बारे में उनसे पूछताछ करती है तो वो साफ मना कर देते हैं और कहते हैं कि यहाँ तो ऐसी कोई लड़की नहीं है। उनकी ये बात सुनकर पुलिस वालों को भी तसल्ली हो जाती है और वो वहां से चले जाते हैं।
अगर उस दिन पुलिस वालों को मिनातो के माँ बाप पर थोड़ा सा भी शक होता या वो उनकी बात नहीं सुनते और घर की तलाशी ले लेते तो शायद उस दिन Junko Furuta के ऊपर हो रहे जुल्मों का अंत हो जाता। मगर अफसोस कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये सारी चीजें होती रही और दिन बीतते रहे, मगर जुनको के ऊपर हो रहे जुल्म कम नहीं हुए। एक एक करके दिन बीत रहे थे, लेकिन एक एक दिन में उसके साथ कई कई बार बलात्कार किया जाता। कभी कभी तो उसके साथ एक दिन में बारह अलग अलग लोग आकर बलात्कार करते और पूरे दिन उसे मारा पीटा जाता। उसके दोनों हाथों को बांधकर छत के ऊपर लटका दिया जाता और फिर उसके शरीर पर पंचिंग बैग की तरह घूंसे बरसाए जाते और तब तक मारते रहते जब तक उसके मुंह से खून नहीं आ जाता, जिसकी वजह से जुनको की नाक में इतना खून जम गया था कि वो नाक से सांस भी नहीं ले पा रही थी। वो चारों सिगरेट पीने के बाद जुनको के शरीर और उसके प्राइवेट पार्ट से रगड़कर अपनी सिगरेट को बुझाते और इतना ही नहीं, मोमबत्ती जलाकर उसकी गर्म मोम जुनको के पूरे शरीर पर गिराते और तब तक गिराते जब तक मोमबत्ती की आखिरी बूंद उसके शरीर पर न गिर जाती। और उन्होंने लाइटर से जुनको की आंखों की पलकों तक को भी जला डाला था। उसे जबरदस्ती कॉकरोच खिलाया जाता और उसे खुद का ही पेशाब पीने के लिए मजबूर भी किया जाता। इसके अलावा उन्होंने जुनको के प्राइवेट पार्ट को भी काट दिया था। उसके पूरे बदन पर सुइयां चुभाई जाती, मगर इसके बाद भी उनका वहशीपन कम नहीं हुआ और वो जुनको के प्राइवेट पार्ट में कभी लोहे की रॉड घुसाते तो कभी बोतल घुसा डालते, कभी कैंची, तो कई बार उन्होंने प्राइवेट पार्ट में जलता हुआ गर्म बल्ब तक घुसा दिया। मतलब कोई इंसान इतना वहशी कैसे हो सकता है दोस्तों, ऐसा सोचकर पूरे शरीर में सिहरन सी दौड़ जाती है। पता नहीं जुनको ने ये सब कैसे सहा होगा। मुझे तो लगता है कि वो इंसान कहने के लायक ही नहीं, ना वो जानवर कहलाने के लायक है, इस दुनिया में रहने के लायक ही नहीं है। शायद ही जुनको के जिस्म का कोई ऐसा पार्ट होगा, कोई ऐसा हिस्सा होगा जो जख्मी ना हुआ हो। तीसवा दिन आ जाता है। जुनको की हालत ऐसी हो गई थी कि उसे बाथरूम जाने के लिए जमीन पर रेंग कर जाना पड़ता था, जिसमें कभी-कभी तो उसे एक-एक घंटा लग जाया करता था। अब तक करीब 100 से भी ज्यादा लोग अलग-अलग वक्त में 400 से भी ज्यादा बार उसका बलात्कार कर चुके थे। लगातार टॉर्चर होने की वजह से जुनको के ब्लैडर ने भी अपना कंट्रोल खो दिया था, इसलिए कई बार उसके बाथरूम में पहुंचने से पहले ही उसका पेशाब निकल जाता था। उसके शरीर में खाना पचना बंद हो चुका था। अगर वो पानी भी पीती तो उससे भी उसे उल्टी हो जाती थी और फिर इसके लिए भी उसे पीटा जाता कि उसने उल्टी क्यों की। कई बार उसने अपनी मौत की भीख तक मांगी, मगर उन दरिंदों ने उसे मौत भी नहीं दी।
वक्त बीतने के साथ साथ जुनको के शरीर पर जो जख्म थे उनमें पस बनने लगा, उसके शरीर से बदबू आने लगी, जिसकी वजह से उन चारों का इंटरेस्ट अब उससे हटने लगा था। मगर उन्हें अपनी हवस मिटाने के लिए कोई ना कोई तो चाहिए ही था। तो अब वो चारों 27 दिसंबर 1988 की रात जुनको को मिनाटो के घर में अंदर ही छोड़कर बाहर निकलते हैं और रात करीब ढाई बजे के आसपास उन चारों ने एक 19 साल की लड़की को किडनैप कर उसे चाकू की नोक पर डरा धमका कर होटल ले जाते हैं। फिर उसके साथ भी गैंगरेप करते हैं और जब उनका मन भर जाता है तो वो उसे वहीं पर छोड़ देते हैं। और ये वही लड़की थी दोस्तों जिसका रेप करने के इल्जाम के बाद मियानो और उसके एक दोस्त को पकड़ा गया था, जिसके बारे में मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था। खैर, इसके बाद 1988 का वो साल बीत जाता है और उन्नीस सौ नवासी का नया साल आ जाता है। मियानो और उसके दोस्त नया साल मना रहे थे और इधर जुनको अपनी मौत का इंतजार कर रही थी। 4 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को मियानो माजोंग सॉलिटर नाम के एक गेम में बहुत सारे पैसे हार जाता है और जिसकी वजह से वो बहुत गुस्से में था। इसके बाद वो मिनाटो के घर पहुंचता है और वहीं पर अपनी हार का गुस्सा जुनको के ऊपर उतारने लगता है और उसे बुरी तरीके से पीटने लगता है। इसके बाद वो सभी मिलकर एक बार फिर से जुनको के ऊपर लात और घूंसे बरसा रहे थे। जुनको का पूरा चेहरा सूजा पड़ा था, फिर भी वो चारों दरिंदे उसके चेहरे पर मोमबत्ती की गर्म मोम गिरा रहे थे। उसके बाद जुनको को सीधा जमीन पर लिटा दिया गया और जो लोहे की डंबल होती है उसे ऊपर से सीधा कभी उसके पेट पर गिराते, कभी उसके पैर पर, तो कभी हाथों पर गिराने लगे। इसके बाद मियानो थोड़ा-थोड़ा करके उसके पूरे शरीर पर लाइटर का तेल डालकर उसे किश्तों में जला रहा था। उस रात तकरीबन दो घंटे तक उन चारों दरिंदों ने जुनको के साथ दरिंदगी की। शुरुआत में तो बेचारी जुनको ने इन सभी हमलों से अपने आप को बचाने की कोशिश की, मगर थोड़ी ही देर के बाद उसने भी रिस्पॉन्स देना बंद कर दिया था। एक तरह से वो जिंदा लाश बन चुकी थी। ये सब करने के बाद चारों जुनको को वहीं पर छोड़कर चले जाते हैं, मगर उस रात मियानो ने जो लाइटर का तेल था वो उसके शरीर पर कुछ ज्यादा ही डाल दिया था और लगातार दो घंटों तक चल रहे इस टॉर्चर को जुनको झेल नहीं पाई। और 40 दिनों के इस नर्क को झेलने के बाद 4 जनवरी को उसी रात जुनको की मौत हो गई। मुझे लगता है दोस्तों कि अच्छा ही हुआ कि उस लड़की की मौत हो गई, वरना ना मालूम वो कितने दिन तक जुनको के साथ दरिंदगी करते रहते और बेचारी जुनको झेलती रहती। अगले दिन जब वो चारों दरिंदे याकूजा गैंग के साथ घूम रहे थे तो मिनाटो का भाई जो घर पर ही था और उसे भी जुनको के बारे में सब कुछ पता था, उसने कॉल करके उन चारों को बताया कि जुनको कल रात से ऐसे ही पड़ी हुई है और लगता है कि शायद वो मर गई है।
ये खबर सुनते ही वो चारों भागे भागे मिनाटो के घर पहुंचते हैं और फिर चेक करने पर पता चलता है कि जुनको की मौत हो चुकी है। इसके बाद वो चारों मिलकर जुनको की लाश को ठिकाने लगाने का प्लान बनाते हैं और फिर वो चारों मिलकर बॉडी को दो कंबल में लपेट करके एक बड़े से बैग में रखकर उस बैग के चारों तरफ टेप लगा देते हैं। इसके बाद वो एक बड़ा सा पचपन गैलन का तेल का खाली ड्रम लेकर आते हैं और उस बैग को जिसके अंदर जुनको की लाश थी उसे उस ड्रम के अंदर डाल देते हैं। इसके बाद वो उस ड्रम को कंक्रीट और सीमेंट के गीले मसाले से भर देते हैं। रात तकरीबन आठ बजे के आसपास वो उस ड्रम को एक ट्रक में लोड कर देते हैं और उस ड्रम को ले करके कोटो टोक्यो की तरफ चल देते हैं। कोटो वही जगह है जहां जापान में एक समुद्री इलाका है और उसका प्लान भी यही था कि वो इस ड्रम को समुद्र में डाल देंगे, मगर समुद्र से थोड़ा पहले ही उन लोगों को वहां पहुंचने पर खाली और सुनसान जगह दिख जाती है, तो वो उस ड्रम को वहीं पर फेंक देते हैं, वहां से निकल जाते हैं। और इसके बाद आगे की कहानी मैंने आप सभी को पता ही है और आप सभी को मालूम भी है। जब Junko Furuta की ये कहानी पुलिस के सामने आती है तो पूरा पुलिस डिपार्टमेंट हिल जाता है। उन्हें भी यकीन नहीं हो रहा था कि कोई इंसान ऐसा कैसे कर सकता है। हिरोशी मियानो और उसका जो दोस्त था Jo Ogura, इन दोनों की गवाही के बाद इनके बाकी के जो दो दोस्त थे Nobuharu Minato और यसुशी, इनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। मगर यहाँ पर एक अफसोसजनक बात पता चलती है कि ये चारों नाबालिग थे। पुलिस इनकी पहचान दुनिया वालों के सामने नहीं रख सकती थी और ना ही इन्हें मैक्सिमम सजा या फिर फांसी की सजा दी जा सकती थी। इसलिए इन्हें जब कोर्ट में पेश किया गया तो इन्हें इनके असली नाम से नहीं बल्कि ए, बी, सी और डी के नाम से पेश किया गया था। और क्योंकि Junko Furuta की जो बॉडी मिली थी वो एक ड्रम के अंदर मिली थी जो कि सीमेंट और कंक्रीट से जमी हुई थी, इसलिए इस केस को जो नाम दिया गया था वो concrete encased high school girl murder case के नाम से दिया गया था। मगर जब Junko Furuta की ये कहानी सुकान बुनशुन मैगजीन के एक पत्रकार ने सुनी तो उन्होंने सीधे इन चारों का नाम अपनी मैगजीन में फ्रंट पेज पर छाप दिया और कहा कि इन चारों ने Junko Furuta के साथ जो किया वो किसी हैवानियत से कम नहीं था, इसलिए इन्हें किसी भी ह्यूमन राइट्स का कोई अधिकार नहीं है, चाहे हमारा कानून कुछ भी कहे। इसके बाद जब ये कहानी पूरे जापान और पूरी दुनिया के सामने आई तो सभी दंग रह गए। कहानी ही ऐसी थी, जिसने भी सुना वो रो पड़ा। Junko Furuta के ऊपर हुए हर एक जुल्म, हर एक अत्याचार की कहानी जब जुनको की माँ ने सुनी तो उसके दिमाग की हालत बिगड़ गई और उन्हें साइकाइट्रिस्ट का सहारा लेना पड़ा। जुनको की बॉडी मिलने के तीन दिन बाद 2 अप्रैल उन्नीस को उसकी अंतिम यात्रा निकाली गई। जुनको जिस स्कूल में पढ़ा करती थी, उस स्कूल के प्रिंसिपल ने उस दिन जुनको के ग्रेजुएशन ना कंप्लीट होने के बावजूद भी उसकी माँ बाप को जुनको का ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट दिया गया और उसे ग्रेजुएशन से नवाजा गया। जिस इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर जुनको ग्रेजुएशन के बाद काम करने वाली थी, उस शॉप के ऑनर ने जुनको को वही यूनिफॉर्म भेंट की जिसे पहनकर वो शॉप पर काम करने आती थी। उस यूनिफॉर्म को बाद में जुनको के ताबूत के अंदर ही रख दिया गया। अगर जुनको के साथ ये सब नहीं हुआ होता तो शायद अगला दिन यानी कि 3 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को उसकी जॉब का पहला दिन होता, मगर अफसोस कि उन दरिंदों की वजह से ऐसा हो न सका। जुलाई 1990 में टोक्यो की लोअर कोर्ट ने हिरोशी मियानो, जो कि इस क्राइम का लीडर था, उसे 17 साल की सजा सुनाई और उसके बाकी तीनों दोस्तों को 6-6 साल की सजा सुनाई गई। इसके बाद उन्होंने इस फैसले को टोक्यो के हाई कोर्ट में चैलेंज किया, पर टोक्यो के हाई कोर्ट के जज रुजियाना ने हिरोशी मियानो की इस सजा को 3 साल और बढ़ा दिया, यानी कि पूरे 20 साल कर दिए और बाकी तीनों की सजा को 6 साल से बढ़ाकर 9 साल कर दिया गया। उन्होंने अपने फैसले में ये भी कहा कि इस पूरी दुनिया में ऐसा कोई भी शब्द नहीं है जो Junko Furuta के इस दर्द को बयां कर सके। बाद में उन दो पुलिस वालों को भी सस्पेंड कर दिया गया जिनकी लापरवाही की वजह से ये सब कुछ हुआ, क्योंकि शायद अगर वो उस दिन मिनातो के घर पहुंचकर अच्छे से तलाशी कर लेते तो शायद जुनको बच जाती। मगर वाकई में जिस दरिंदगी के साथ 17 साल की लड़की को नोचा और खरोचा गया, मतलब पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया गया। ना मालूम Junko Furuta को वो नर्क से भी ज्यादा बदतर 40 दिन इन दरिंदगों के बीच कैसे उसने बिताए होंगे। बाद में जुनको के ऊपर कई तरीके की किताबें लिखी गई, उसके ऊपर गाने और फिल्में भी बनाई गई। कोटो जापान में जिस जगह पर जुनको की बॉडी मिली थी वहां पर एक मेमोरियल भी बनाया गया और उस पूरी जगह को एक वाकासु नाम के पार्क के रूप में तब्दील कर दिया गया। दोस्तों, अगर कभी आप जापान जाएं तो इस जगह को जरूर देखकर आइएगा। और अब मैं आप सभी से एक सवाल पूछना चाहती हूँ। आप सभी को कोई ना कोई दुख, दर्द, कष्ट जरूर होगा। जो भी इस दुनिया में आया है हर कोई कष्ट में जी रहा है, लेकिन आज की जुनको की इस कहानी को सुनने के बाद आप सभी को अपने भगवान, अपने ईश्वर से हमेशा हाथ जोड़कर thank you बोलना चाहिए कि हम जिस भी परिस्थिति में हैं वो ठीक है, क्योंकि जुनको के वो 40 दिन नर्क से बदतर थे। दोस्तों, आज की वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट के माध्यम से मुझे जरूर बताइएगा। आप सभी का हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है।
इस वीडियो को, इस पूरी घटना को अपने परिवार के हर एक सदस्य के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि सतर्कता हर पल जरूरी है। हमें नहीं पता किस पर हमें भरोसा करना चाहिए, किस पर नहीं, लेकिन इस तरीके की वीडियो से हम सभी थोड़े से सचेत जरूर हो सकते हैं। अगर अभी तक भी आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। हफ्ते में दो बार हमारी वीडियो आती है और आप हर बुधवार और हर शनिवार को रात आठ बजे हमारी वीडियो देख सकते हैं। मिलती हूँ एक नई सच्ची घटना के साथ, तब तक के लिए सतर्क रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।